अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Anam Rabbani and I am your teacher of Social Studies for class 4. बच्चों, हम पढ़ रहे थे chapter number 5, land use, farming and forest. हमने पढ़ा था एग्रीकल्चर के बारे में और थोड़ा बहुत अपने फॉरेस्ट के बारे में, और आज हम पढ़ेंगे मज़ीद अपने कुछ जंगलात के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Coniferous forests found in the lower parts of the mountains of the north, for example above Murree and Nathia Gali, and in parts of hills of Balochistan. वो आपको सबसे पहले बता रहा है कि coniferous forest एग्जैक्टली हमारी कंट्री में किस जगह लोकेटेड है। So we are talking about the location of these forest. So where are they? They are in the lower parts of the mountains of the north. यानी कि हमारी कंट्री का जो नॉर्दर्न एरिया है उसके लोअर पार्ट के जो माउंटेन्स हैं, for example above Murree and Nathia Gali and in parts of hills of Balochistan. आपने ये लोकेशंस याद रखनी है, आपको हर फॉरेस्ट की कुछ लोकेशंस बताई जाएंगी, आपने ये लोकेशंस याद रखनी है because they are important for MCQs. अब हम बात कर लेते हैं कि इन फॉरेस्ट में किस तरह के दरख्त पाए जाते हैं। These forests have fir, spruce, deodar and kale trees. अब यहाँ पे कौन-कौन से फॉरेस्ट पाए जाते हैं? यहाँ पे पाए जाते हैं fir trees, spruce, deodar and kale trees. Also a number of broad leaf trees such as oak, maple, willow, birch, etc. इसके अलावा भी यहाँ पे कुछ ट्रीज हैं जिनके ब्रॉड लीफ होते हैं। ब्रॉड हम कहते हैं बड़े को, खुले को, और लीफ पत्ते को, यानी कि यहाँ पे बहुत से ऐसे दरख्त भी हैं जिनके लीव्स बहुत ब्रॉड होते हैं, इसलिए वो यहाँ पे आपको कह रहा है broad leaf trees. Also a number of broad leaf trees such as oak, maple, willow, birch, etcetera. यानी कि ये जो ट्रीज हैं इनके लीव्स बहुत ब्रॉड होते हैं, इनके पत्ते बड़े-बड़े होते हैं।
The wood from these trees is very valuable. अब वो आपको बता रहा है कि जिन दरख्तों का जिक्र उसने किया है उनकी जो वुड है, उनकी जो लकड़ी है, दैट इज़ वेरी वैल्यूएबल, यानी कि उसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है, उसकी बहुत ज़्यादा कीमत होती है। कुछ दरख्त होते हैं जिनकी लकड़ी इतनी ज़्यादा वैल्यूएबल नहीं होती, वो इतना ज़्यादा यूज़ नहीं की जा सकती, लेकिन कुछ दरख्त होते हैं जिनकी लकड़ी बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होती है, उसका बहुत अच्छा फर्नीचर बनाया जा सकता है और इसके अलावा भी उसके बहुत से यूजेस होते हैं। और इसीलिए according to the, uh, quality of wood उसकी प्राइस भी वेरी करती है। Balochistan is one of the largest and oldest juniper forest in the world. अब वो आपको बता रहा है कि बलूचिस्तान में has one of the largest, दुनिया के सबसे बड़े एंड ओल्डेस्ट और सबसे कदीम पुराने juniper forest in the world, juniper forest पाए जाते हैं। He is telling you that Balochistan is one of the largest and oldest juniper forest in the world. यानी कि दुनिया में जो जंगलात पाए जाते हैं, ख़ास तौर पे जुनिपर फॉरेस्ट, उनमें से जो सबसे बड़े और पुराने जंगलात हैं वो बलूचिस्तान में पाए जाते हैं। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है किसी भी कंट्री के लिए अगर उसमें कोई ऐसी साइट है जो कि बहुत कदीम है, क्योंकि वो टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इम्पोर्टेंट होती है, बहुत से लोग उसको विजिट करते हैं, देखने आते हैं। तो ये किसी भी कंट्री के लिए बहुत अच्छा होता है, किसी भी कंट्री की इकॉनमी के लिए ये बहुत अच्छी बात होती है। Some trees are believed to be 5000 years old, यानी कि कुछ दरख्त तो ऐसे हैं इन जंगलात में जो तकरीबन 5000 साल पुराने हैं। A very very long time, 5000 years old. These forests are a protected heritage site. तो ये जो जंगलात हैं जो कि बहुत पुराने हैं, these are a protected. Protect का मतलब क्या होता है? प्रोटेक्ट का मतलब होता है किसी चीज को महफूज करना। हेरिटेज हम कहते हैं विरसे को और साइट हम कहते हैं जगह को। So these forest are a protected, यानी कि ये जो जगह हैं जहाँ पे बहुत ही पुराने जंगलात हैं बलूचिस्तान में, ये प्रोटेक्टेड हैं, हमारी गवर्नमेंट इनकी हिफाजत करती है। क्यों? Because they are heritage site, यानी कि ये हमें हमारे आबाओ अजदाद से मिले हैं, एज अ हेरिटेज, विरासत में मिले हैं। हेरिटेज साइट यानी कि एक ऐसी जगह है जो कि हमें हमारे आबाओ अजदाद से तोहफे में मिली है। मतलब इस बात का ये है कि कोई ऐसी चीज़ जो बहुत ही पुरानी है, जो आपके फोर फादर से चलती आ रही है, तो ऐसी चीज़ को आप कहोगे कि वो आपको विरासत में मिली है। तो ये जंगलात भी हमारे लिए बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे हमारी अपनी कोई प्रॉपर्टी हो जो कि हमारे फोर फादर से, हमारे आबाओ अजदाद से, हमारे एंसेस्टर्स से हमें तोहफे में मिली हो और हमने इसकी हिफाजत करनी हो। इसीलिए हमारी गवर्नमेंट भी इन जंगलात की हिफाजत करती है because they are protected heritage sites. अब हम बात कर लेते हैं कुछ अपने Dry forests के बारे में। तो सबसे पहले आपकी बुक में बताई गई है इनकी location. Potohar plateau region around Jhelum, Rawalpindi, Attock, Mansehra, Abbottabad, Kohat and Peshawar and in the Sulaiman range in Balochistan. तो ये आपको कहाँ पे मिलेंगे? ये आपको मिलेंगे पोटोहार प्लेटियो के रीजन में around Jhelum, Rawalpindi, Attock, Mansehra, Abbottabad, Kohat and Peshawar and in the Sulaiman range in Balochistan. आपने ये सारी लोकेशंस याद रखनी है और अगर आप चाहो तो आप अपनी आसानी के लिए एक टेबल भी बना सकते हो। आप फॉरेस्ट का नाम लिखो, उसके बाद आप लोकेशन का एक कॉलम बना लो कि वो फॉरेस्ट आपको मिलेंगे किस जगह पे, और उसके अलावा आप लिख सकते हो कि उसमें किस तरह के दरख्त पाए जाते हैं, मतलब टाइप ऑफ ट्रीज का एक कॉलम बना लो और फिर आप उस टेबल को बार-बार देखते रहो तो आपके लिए ये सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स याद करना आसान हो जाएगा। These forests have evergreen trees such as Phulla and Cow. Evergreen tree होने का क्या मतलब है? एवरग्रीन हम किसी ऐसी चीज को कहते हैं जो कि किसी भी मौसम में ठीक रहे, मतलब इट इज एवरग्रीन, उस पे ये डिपेंड नहीं करता कि गर्मियां हैं या सर्दियां हैं या खिज़ां है या बहार है, वो बस हमेशा एवरग्रीन है, ठीक रहती है। So it has got evergreen trees, यानी कि इसमें ऐसे दरख्त हैं जो कि एवरग्रीन है, मौसम का उन पर असर नहीं होता, they are always green such as Phulla and Cow. Some chestnut, juniper, walnut and oak trees are also found here. और इसके अलावा यहाँ पे कौन से दरख्त पाए जाते हैं? Chestnut, juniper, walnut and oak trees are also found here. उसने आपको मजीद कुछ दरख्तों की टाइप्स बताई हैं जो कि इन जंगलात में पाए जाते हैं, जिनमें chestnut, juniper, walnut and oak trees शामिल हैं।
Now let's talk about thorn और Rakh. In the western part of Balochistan and over most of Punjab and Sindh, very few forests. अब वो आपको बता रहा है कि जो बलोचिस्तान का वेस्टर्न एरिया है, वेस्टर्न पार्ट है, and over most of Punjab and Sindh, और ज़्यादातर पंजाब और सिंध के इलाके में वेरी फ्यू फॉरेस्ट, बहुत ही थोड़े जंगलात हैं। फॉरेस्ट जंगलात एंड फ्यू थोड़े। The climate is too dry and the soil is not very fertile. तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि वहाँ का जो मौसम है, वहाँ का जो क्लाइमेट है, that is to dry, वो बहुत ज़्यादा ड्राई है, खुश्क है, and the soil is not very fertile, और उसकी जो मिट्टी है वो भी बहुत ज़रख़ेज़ नहीं है, फर्टाइल नहीं है। अब क्योंकि वहाँ का मौसम खुश्क है, ज़्यादातर गर्मी रहती है और वहाँ की मिट्टी भी इतनी ज़रख़ेज़ नहीं है, इसी वजह से there are very few forest, वहाँ पे जंगलात की तादाद बहुत कम है, वहाँ पे वेजिटेशन कम है। These areas contain thorny hardwood trees. अब यहाँ पे किस तरह के जंगलात हैं या ट्रीज हैं? These areas contain thorny, thorn हम किसको कहते हैं बच्चों? राइट, थॉर्न हम कहते हैं कांटे को। तो यहाँ पे जो पौधे लगते हैं या दरख्त लगते हैं वो कांटेदार हैं। हार्डवुड यानी कि इनकी लकड़ी बहुत सख्त होती है, it is hardwood. So they have got thorny hardwood trees such as acacia. Acacia को हम उर्दू में कीकर भी कहते हैं, जिसका नाम शायद आपने अक्सर सुना होगा, एंड टेमरिस्क, और इसके अलावा tamarisk. So let's talk about this sentence once again. These areas contain thorny hardwood trees. In areas में किस तरह के दरख्त हैं? थॉर्नी कांटेदार, हार्डवुड जिनकी लकड़ी बहुत सख्त होती है, such as acacia and tamarisk. लेकिन मैं आपको ये बता दूं बच्चों कि जो एकेशिया का प्लांट है, यानी कि जिसे किक्कर का प्लांट कहा जाता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इसकी लकड़ी जलाने के लिए भी इस्तेमाल की जाती है और इसके अलावा इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होती है। बल्कि अगर देखा जाए तो कोई भी प्लांट ऐसा नहीं होता जिसकी कोई अहमियत ना हो। हर प्लांट की अपनी एक इफादियत है, या तो वो मेडिसिनल पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, या उसकी लकड़ी अच्छी होगी फर्नीचर बनाने के लिए, या फिर और भी बहुत से यूजेस होते हैं जहाँ प्लांट्स यूज होते हैं। इसीलिए हर प्लांट अपनी जगह इम्पॉर्टेंट है। Vegetation here survives despite the low rainfall and poor soil in the area. अब वो आपको बता रहा है कि यहाँ की जो वेजिटेशन है, यहाँ की जो प्लांटेशन है, यहाँ के जो प्लांट्स हैं, here survive, survive हम कहते हैं गुजारा करने को, तो वो कह रहा है कि वेजिटेशन here survives, यानी कि यहाँ की जो वेजिटेशन है वो सर्वाइव कर जाती है डिस्पाइट, इस वजह के बावजूद द लो रेनफॉल, कि वहाँ पे बहुत ही थोड़ी बारिश होती है, एंड पुअर सॉइल, और वहाँ की जो मिट्टी है that is not fertile, that is poor, वो ज़रखेज़ नहीं है, उसमें ज़्यादा मिनरल्स एंड न्यूट्रिएंट्स नहीं है इन द एरिया, इस इलाके में। So vegetation here survives despite the low rainfall and poor soil in the area. उसने पहले भी आपको बताया कि यहाँ का क्लाइमेट बहुत ज़्यादा ड्राई है, it is too dry and the soil is not very fertile, और मिट्टी इतनी ज़रखेज़ नहीं है। लेकिन वो अब आपको बता रहा है कि इस सब के बावजूद, इन वजहों के बावजूद कि यहाँ पे बारिश बहुत कम होती है, क्लाइमेट बहुत ड्राई है, सॉइल फर्टाइल नहीं है, पुअर है, यहाँ की वेजिटेशन सर्वाइव कर जाती है। बच्चों, प्लांट्स की डिफरेंट टाइप्स होती है। कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनको बारिश ज़्यादा चाहिए होती है, जिनको पानी ज़्यादा चाहिए होता है, लेकिन कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनको पानी थोड़ा चाहिए होता है। अगर आप उनको ज़्यादा पानी लगाओगे, उनकी रूट्स को ज़्यादा पानी मिलेगा तो वो ख़राब हो जाएंगे। इसीलिए अगर कोई एरिया ड्राई है तो उस एरिया के हिसाब से वहाँ पे प्लांट्स लगते हैं। जैसे अगर आप किसी डेजर्ट की पिक्चर देखोगे तो नॉर्मली आपको वहाँ पे कैक्टस का प्लांट नज़र आएगा। क्यों? क्योंकि कैक्टस एक ऐसा प्लांट है जो कि पानी अपने अंदर स्टोर कर लेता है। अगर आपने कुछ अरसा भी उसको पानी लगाया है तो वो सारा पानी अपने लीव्स के अंदर स्टोर कर लेता है ताकि जब बारिश ना हो तो वो मुरझाए नहीं। इसी तरह अगर किसी जगह बारिश ज़्यादा होती है, पानी ज़्यादा है, तो उसके अकॉर्डिंगली वहाँ पे प्लांट्स लगते हैं। उन प्लांट्स के भी फिर डिफरेंट फंक्शंस होते हैं। इसी तरह फसलें भी होती हैं। कुछ फसलें जिनको ज़्यादा पानी लगाया जाए तो वो ख़राब हो जाती हैं, लेकिन जैसे चावल है वो लगाया ही पानी में जाता है। अगर आप चावलों के खेत देखोगे तो उनमें आप देखोगे कि प्लांट्स हैं और पानी में खड़े हुए होते हैं। इसीलिए डिफरेंट एरियाज में डिफरेंट प्लांट्स लगते हैं, डिफरेंट ट्रीज और वेजिटेशन होती है, and that is according to the climate of that area. तो आज के लेक्चर में इतना ही। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे मज़ीद कुछ फॉरेस्ट के बारे में and about the importance of forest, कि जंगलात हमारे लिए कितने इम्पोर्टेंट हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।